गाइस पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए कुछ डोरेमोन टॉयज बना के दिखाए थे और उसी वीडियो में बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि भाई आप हमारे लिए कुछ पोकेमोन टॉय बनाओ जिसमें पोकेमोन का यूज़ हो, क्योंकि गाइस छोटे बच्चों को पोकेमोन इस तरह के कार्टून बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के लिए कुछ पोकेमोन से रिलेटेड टॉयज बनाया जाए। इसलिए गाइस आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए दो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार pokemon toys बनाए हैं जो कि लिटरली बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। दोस्तों ये दोनों टॉयज किड्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे, तो आप लोग इस वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा। चलिए गाइस आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस हमारे फर्स्ट पोकेमोन टॉय को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक नॉर्मल से व्हाइट कलर के पेपर को ले लिया है, जो कि इजीली आप लोग को घर पे मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर एक पेंसिल के मदद से हम लोग इस पेपर के ऊपर एक पोकेमोन के डिजाइन को ड्रॉ कर लेंगे, जो कि दोस्तों इसमें कैरेक्टर होता है पिकाचू, उसको हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको ड्रॉ किया है। तो चलिए इसको मैं अच्छी तरह से ड्रॉ कर लेता हूँ। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको काफी अच्छी तरह से ड्रॉ कर लिया है। अब दोस्तों आप लोग को पता है कि इसका कलर जो होता है वो येलो कलर का होता है। तो चलिए इसमें मैं येलो कलर को डाल देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर इसके दो सर्कल है, उसमें रेड और बाकी से हम लोग अच्छी तरह से कलर कर लेंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने काफी अच्छी तरह से ड्रॉ कर दिया है। तो अब हम लोग इसको कैंची की मदद से कट करके निकाल लेंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोग का जो पिकाचू है वो दिखने में काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। अभी दोस्तों इसको हम लोग साइड में रखते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक मैच बॉक्स ले लिया और इसके अंदर से मैंने तिलियों को निकाल दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने एक रेड कलर के पेपर को ले लिया। अगर आपके पास रेड कलर का पेपर नहीं है तो आप लोग इजिली व्हाइट कलर के पेपर का भी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों इस पेपर को हम लोग इस मैच बॉक्स में कुछ इस तरह से रैप कर देंगे ताकि दोस्तों ये हम लोग का दिखने में अच्छा लगेगा। तो इसको चिपकाने के लिए यहाँ पर मैं फेविकॉल का यूज कर रहा हूँ। तो जल्दी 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 यहाँ पर मैं इसको चिपका देता हूँ। बाकी दोस्तों हम लोग का जो ये वाला जो टॉय है ये किड्स को काफी ज्यादा पसंद आने वाला है, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इसमें काफी अच्छी तरह से फेविकॉल लगा दिया है और इसको मैंने चिपका दिया है। तो दोस्तों ये हम लोग का दिखने में कुछ इस तरह से लगेगा। अब दोस्तों हम लोग अपने पिकाचू के लेंगे जिसको हम लोग बना कर रखा था और इसको हम लोग इस मैच बॉक्स के बिल्कुल बीच में यहाँ पर चिपका देंगे। सो गाइस इसको भी चिपकाने के लिए मैं फेविकॉल का यूज करूंगा। तो चलिए जल्दी जल्दी यहाँ पर मैं इसको भी चिपका लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको काफी अच्छी तरह से फेविकॉल लगा के चिपका दिया। तो ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने एक नॉर्मल से मैच स्टिक को ले लिया है। उसके बाद दोस्तों हम लोग अपने मैच बॉक्स को लेंगे और इसका जो चौड़ाई है उसके हिसाब से यहाँ पर हम लोग इसको एक छोटे टुकड़े में कट कर लेंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको कट कर दिया। तो बिल्कुल सेम साइज के हमें दो पीसेस की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको काफी अच्छी तरह से कट करके निकाल लिया है। अब दोस्तों हम लोग अपने मैच बॉक्स के इस वाले हिस्से पर थोड़ा सा फेविक्विक या फिर फेविकॉल या फिर आपके पास जो भी ग्लू है उसको लगा देंगे और हम लोग अपने स्टिक को कुछ इस तरह से खड़ा करके चिपका देंगे ताकि हम लोग का थोड़ा सा हिस्सा ऊपर की ओर उठा हुआ रहे। बिल्कुल सेम तरीके से इसके दूसरे साइड से भी हम लोग चिपका देंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसको चिपकाने के बाद ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। आप दोस्तों यहाँ पर मैंने फिर से एक कलर पेपर को ले लिया है। मैंने आप लोग को कई बार बताया कि अगर आपके पास कलर पेपर नहीं है तो आप लोग अपने नोटबुक के पेपर या फिर न्यूज पेपर का भी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों हम लोग इस पेपर को क्या करेंगे, कुछ इस तरह से हम लोग इसको फोल्ड करते हुए इसका एक पतला सा स्ट्रिप रोल बना लेंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से इसको चिपका दिया है और इसका हम लोग का एक पतला सा चपटा सा रोल बन चुका है। सो गाइस यहाँ पर मैंने इसको 10 सेंटीमीटर लंबाई के हिसाब से इसको कट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों इसको मैंने कुछ इस तरह से अपनी उंगली की मदद से थोड़ा सा राउंड करके फोल्ड कर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने एक रबर बैंड ले लिया है।
इस रबर बैंड को हम लोग इस पेपर स्ट्रिप के किनारे में कुछ इस तरह से चिपका देंगे। सो गाइस यहाँ पर मैं इसको चिपकाने के लिए फेविक्विक का यूज कर रहा हूँ, आप लोग इजीली टेप का यूज कर सकते हो। तो दोस्तों बिल्कुल सेम तरीके से इसके दूसरे वाले किनारे में भी हम लोग अपने रबर बैंड को चिपका देंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दोनों साइड में अच्छी तरह से चिपकाने के बाद ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। तो दोस्तों आप लोग को ध्यान रखना है कि आप लोगों ने जो रबर बैंड को चिपकाया है उसको आप लोग को अच्छी तरह से चिपका देना है। अब दोस्तों हम लोग इसके बिल्कुल बीचों बीच में फेविकॉल लगा देंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग अपने इस मैच बॉक्स वाले हिस्से को कुछ इस तरह से बिल्कुल बीच में चिपका देंगे। तो फाइनली दोस्तों ये हम लोग का बन चुका है एक बहुत ही ज्यादा सिंपल सा पिकाचू रबर बैंड शूटर। तो चलिए अब हम लोग इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों ये वाला जो शूटर है वो किड्स को काफी ज्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इसमें हम लोगों ने पिकाचू का यूज किया है जो कि दोस्तों किड्स को काफी ज्यादा अट्रैक्ट करेगा। तो आप लोग इसको बना के दे सकते हो, उन लोग को काफी ज्यादा पसंद आएगा। सो गाइस इसको शूट करने के लिए हम लोग यूज करेंगे रबर बैंड का। सिंपल से हम लोग अपने दोनों मैच स्टिक में कुछ इस तरह से रबर बैंड को फंसा देंगे और इसके एक हिस्से को थोड़ा सा पुश करेंगे तो हम लोग का जो रबर बैंड है वो काफी ज्यादा तेजी के साथ आगे की ओर चलने लगेगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग इसको काफी अच्छे तरह से टेस्ट करके देखते हैं ये किस तरह से वर्क करता है। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ मैच बॉक्स को शूटिंग के लिए रख दिया है। उसके बाद हम लोग अपने शूटर को लोड करेंगे और गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। सो गाइस दोबारा से हम लोग अपने रबर बैंड को लोड कर लेते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। सो गाइस हम लोग का शूटर है वो काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो चलिए अब हम लोग इसको अच्छी तरह से टेस्ट करके देख लेते हैं। सो गाइस आप लोग इस शूटर के लिए एक लाइक कर देना। तो चलिए बनाते हैं हम लोग अपने दूसरे टॉय को। सो गाइज हम लोग का दूसरा वाला टॉय पहले वाला टॉय से बहुत ही ज़्यादा सिंपल होने वाला है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैं नॉर्मली एक पेपर को ले लिया जिसकी लंबाई 30 सेंटीमीटर और चौड़ाई 6 सेंटीमीटर की है। अगर आपके पास ये वाला कलर पेपर नहीं है तो आप लोग इजीली नॉर्मल व्हाइट पेपर का भी यूज कर सकते हो। सबसे पहले दोस्तों हम लोग इस पेपर को बिल्कुल बीच से कुछ इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। सो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको फोल्ड कर लिया। उसके बाद दोस्तों इसके साइड से भी हम लोग कुछ इस तरह से इसको एक बार फोल्ड कर लेंगे। सो गाइज यहाँ पर आप लोग को बिल्कुल ध्यान से देखना है, तभी आप लोग को जो ये वाला टॉय है वो आप लोग बना पाओगे। सो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से इसको भी फोल्ड कर दिया। अब दोस्तों इस फोल्ड किए हुए साइड को हम लोग खोल लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसके बीच वाले हिस्से से यहाँ से कुछ इस तरह से हम लोग इसको एक ट्रायंगल शेप में दोनों साइड से फोल्ड कर लेंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको फोल्ड कर दिया। तो दोस्तों ये वाला पार्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अब आप लोग को ध्यान से देखना है। हम लोगों ने जो ट्रायंगल को बनाया था उसको हम लोग खोल लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर से हम लोग कुछ इस तरह से इसको खोल लेंगे और यहाँ से हम लोगों ने जो इसको फोल्ड किया था इसको हम लोग अंदर की ओर घुसा देंगे। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से। यहाँ पर मैं आप लोग को काफी अच्छी तरह से दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोग भी इसको इजीली बना सको। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से हम लोग इसको अंदर की ओर डाल देंगे और यहाँ पर कुछ इस तरह से इसको फोल्ड कर लेंगे। बिल्कुल सेम तरीके से इसके दूसरे साइड से भी हम लोग इसको अंदर की ओर डाल देंगे और यहाँ से भी हम लोग इसको फोल्ड कर लेंगे। सो गाइस अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो को रिमाइंड करके भी देख सकते हो। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको काफी अच्छी तरह से फोल्ड कर दिया है। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हम लोग का दिखने में कुछ इस तरह से लगेगा। तो गाइस आप लोग अच्छी तरह से देख लो कि ये कुछ इस तरह से लगेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग को फिर से देखना है, कुछ इस तरह से हम लोग इसके एक वाले साइड को दूसरी साइड कर देंगे और पीछे से हम लोग एक साइड में इसको कर देंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फाइनली हमें कुछ इस तरह के एक शेप मिल जाएगा। गाइस अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा तो सच में आप लोग इसको रिमाइंड करके देख लेना, आप लोग को इजिली समझ में आ जाएगा। अब दोस्तों इसके ऊपर वाले हिस्से में मैंने एक मार्क लगा दिया है, इसको हम लोग कुछ इस तरह से कट कर लेंगे। गाइस इसको कट करने के बाद हमारे पास ये वाला पीस निकल के आएगा, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से दिखेगा। तो दोस्तों इसको आप लोग को अच्छी तरह से कट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ग्लू लगा दिया है इसके बिल्कुल बीच में। उसके बाद दोस्तों फिर से यहाँ पर मैंने एक छोटे से पिकाचू को ड्रॉ करके रखा था, इसको भी हम लोग इसके बिल्कुल बीचों बीच में यहाँ पर चिपका देंगे। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से इसको भी चिपका दिया है। तो फाइनली दोस्तों ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। और दोस्तों ये हम लोग का बन चुका है एक बहुत ही ज्यादा सिंपल सा एक पिकाचू रेसिंग टॉय। तो चलिए अब हम लोग इसको टेस्ट करके देखते हैं। सो गाइस क्योंकि ये हम लोग का एक रेसिंग टॉय है इसलिए यहाँ पर मैंने कुछ नंबर और यहाँ पर मैंने ऊपर में लास्ट में फिनिश लिख दिया। और दोस्तों ये हम लोग का बहुत ही ज्यादा सिंपल सा रेसिंग टॉय बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ ये किस तरह से वर्क करता है। सो गाइस इसको हम लोग कुछ इस तरह से अपने दोनों पेपर में कुछ इस तरह से फंसा देंगे। उसके बाद दोस्तों इसके एक हिस्से को आप लोग को थोड़ा सा उठा करके रखना है और इसको आप लोग को आगे पीछे आगे पीछे करके रब करना है, जिससे हम लोग का जो पिकाचू है वो आगे की ओर चलने लगेगा। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोग जो पिकाचू है वो काफी अच्छी तरह से यहाँ पर दौड़ रहा है। सो गाइस यहाँ पर मेरे से थोड़ी सी गलती हुई कि मैंने जो पेपर लिया है वो थोड़ा सा पतला था, इसीलिए ये आगे जाकर मुड़ जा रहा है। आप लोग थोड़े से हार्ड पेपर का यूज़ करना, आप लोग का जो पिकाचू रेसर है वो काफ़ी अच्छे तरह से रन करेगा। सो गाइस यहाँ पर आप लोग दो तीन बनाकर अपने फ्रेंड्स के साथ भी रेस कर सकते हो।
I hope कि दोस्तों आप लोग ये दोनों pokemon toys काफ़ी ज़्यादा पसंद आए होंगे। अगर सच में आया है तो आप लोग इसके लिए एक लाइक कर देना और दोस्तों चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और दोस्तों अगर आप लोग को फिर से कोई कार्टून से रिलेटेड टॉय चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना, मैं जरूर बनाऊंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।